जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? तो मैंने अलग अलग टाइप की वीडियोस दी हुई है आपको, ईयरफोन्स की, टाइप सी ईयरफोन्स की, हेडफोन्स की, 2000 से ऊपर के TWS की बात करें या फिर बात करें नेक बैंड की। और आज फिर मेरे पास पांच TWS है, लेकिन आज का प्राइस रेंज पता क्या है? फिफ्टीन हंड्रेड, पंद्रह सौ रुपए। ये एक रेंज है, सौ दो सौ रुपए ऊपर नीचे हो सकता है। आपको ये भी पता है, ये जो बड्स वगैरह होते हैं ना, समटाइम्स ये सस्ते हो जाते हैं, तो ये सब आप चेकआउट करते रहना। जैसे एग्जाम्पल दूं, ये ओप्पो का एनको बड्स अभी सत्रह सौ का है, कभी ये पंद्रह सौ का भी मिलने लग गया था, अब फिर सत्रह सौ का हो गया है। तो हिसाब से आप मस्त डिसीजन लीजिए और मस्त डिसीजन से भी बढ़िया डिसीजन लीजिए, सब्सक्राइब करके कर दीजिए। तो एक एक करके अनबॉक्सिंग करते हुए कोशिश करूंगा सिंपल लैंग्वेज में आपको समझा पाऊं कि इसमें क्या कैसे मिलता है। जैसे ये सबसे पहले भाई बोट एयरडोप्स 181, जब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं बॉक्स के अंदर आपको type A to type C cable मिल जाएगा, साथ में two pair of ear tips. और ये रहे बाहर निकालने के बाद दोनों TWS। इसकी प्राइस की बात करें तो प्राइस है sixteen hundred rupees. Ten M M driver के साथ आता है और भी कुछ जरूरी स्पेसिफिकेशन आपके सामने है। इसको जब पहली बार बाहर निकालते हैं तो ये काफी स्मॉल सा है, शाइनी डिजाइन के साथ आता है, तो डेफिनेटली इस पे स्क्रैच पड़ेंगे टाइम बीतने के साथ साथ। बात करें इसके एक्सपीरियंस की, नॉर्मली बोट के प्रोडक्ट ठीक निकल जाते हैं। इसकी बात करें तो कंफर्टेबल है, लाइट वेट भी फील करते हैं, बाहर भी नहीं आते। आपको जेस्चर सपोर्ट भी देखने को मिल जाते हैं, वॉल्यूम अप डाउन नहीं कर सकते इससे। बीस्ट मोड भी मिलता है, प्रेस करके रखते हैं कंटिन्यूअस। और इसको मैंने चेक किया गेमिंग या फिर टाइपिंग वगैरह के टाइम, हाँ लेटेंसी इंप्रूव हो जाती है। तो जो लोग गेमिंग करते हैं प्रो लेवल की, उनके लिए तो वायर वाला रिकमेंडेड रहता है। और जो लोगों को calling ज़्यादा करनी है, स्पेशली दो हज़ार रुपये तक, नेक बैंड थोड़ा ज़्यादा रिकमेंडेड रहता है जिनको calling ज़्यादा करनी है। ऑडियो के लिए दोनों में आपको अलग अलग ऑप्शन मिल जाएंगे, बड्स में भी नेक बैंड में भी। लेकिन जिनको बड्स लेना है तो बड्स के हिसाब से एक ऑडियो टेस्ट हल्का सा दिखा देता हूँ आपको।
और ये ऑडियो क्वालिटी है बोट के TWS से one two three four five six seven eight nine ten.
और रिव्यू की बात करें तो टेन मिलीमीटर का ड्राइवर है और बोट वगैरह के प्रोडक्ट में मैंने नोटिस किया बेस काफी रिच होता है, लाउडनेस भी काफी अच्छी है, ट्रेबल या इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन अबव एवरेज बोलूंगा मैं। तो म्यूजिक क्वालिटी मुझे ठीक लगा, बेस्ट नहीं लगा, बेस्ट पे भी अभी चलते हैं। लेकिन अगर इसकी प्रोडक्ट की फिनिशिंग या क्वालिटी अच्छी होती है ना ओवरऑल, तो रिकमेंडेशन में आसानी से जाता। सस्ता सा चीप सा फील होता है ये, पता नहीं क्यों बोट ने ऐसा किया इस प्रोडक्ट के साथ। नॉर्मली ऐसा नहीं होता हमेशा बोट के प्रोडक्ट के साथ। और ब्रांड ट्वेंटी आवर्स का बैटरी बैकअप क्लेम करता है, उससे कमी देखने को मिलेगा। उसके बाद हमारे पास है Noise V S one zero four pro, ये आता है 14.2 mm ड्राइवर के साथ, 40 आवर्स का बैटरी बैकअप क्लेम करता है ब्रांड। प्राइस 1700 रुपीज का मिला है ये। बॉक्स के अंदर आपको type A to type C cable मिलेगा, यहाँ ईयर टिप्स मिलेंगे नहीं क्योंकि इसको अगर आप देखोगे ईयर टिप्स वाला डिजाइन नहीं है, ये विदाउट ईयर टिप्स है। तो मेजोरिटी ऑफ लोगों को ईयर टिप्स वाले डिजाइन पसंद आते हैं, लेकिन कुछ यूजर ऐसे होते हैं जिनको ईयर टिप्स वाले डिजाइन पसंद नहीं आते, या फिर इनको लगा के आप थोड़ा बहुत बाहर की आवाज भी बेटर सुन सकते हो। और मैंने जब इसको पहन के देखा काफी कंफर्टेबल लगा मुझे, काफी लाइट वेट फील कराता है और बिल्ड क्वालिटी भी प्रोडक्ट की ठीक लग रही है। जेस्चर सपोर्ट यहाँ पे भी मिल जाएगा, इनफैक्ट इसके अंदर वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन भी कर सकते हैं। और म्यूजिक क्वालिटी में कुछ ऐसा होता है, अगर इसको थोड़ा सा ज्यादा वॉल्यूम पे सुनो, क्योंकि ये ईयर टिप्स वाले नहीं है, तो साउंड लीकेज ज्यादा होता है। होता तो थोड़ा बहुत सभी में, अगर आप वॉल्यूम ज्यादा करोगे इसमें थोड़ा ज्यादा होगा। और डेफिनेटली कलर आपकी पसंद हो सकता है, ये वाला कलर मुझे कम पसंद आया, लेकिन कलर आपको दूसरे भी मिल जाएंगे। इसकी साउंड क्वालिटी काफी हद तक मैच करती है बोट के साउंड क्वालिटी से।
अच्छी लाउडनेस है, बेस काफी अच्छा है और कंसिडरिंग भाई ईयर टिप्स वाले नहीं है, ये विदाउट ईयर टिप्स होने के बावजूद अच्छा साउंड दे रहे हैं, सब कुछ काफी बैलेंस सा है। लेकिन प्राइस है इसका 1700। अब 1700 के हिसाब से इससे बेटर मेरे पास दो प्रोडक्ट है, अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। लेकिन हाँ, जिसको ईयर टिप्स वाले डिजाइन नहीं पसंद या फिर बैटरी बैकअप चाहिए उनके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बस प्राइस आई विश दो सौ रुपये कम होता। इसकी भी calling क्वालिटी आपको चेक करा देता हूँ।
तो अभी साउंड क्वालिटी है नॉइज से तो आपको आइडिया लग जाएगा। One two three four five six seven eight nine ten.
लेकिन अगला प्रोडक्ट जो मेरे पास है ये है, जब मैं सर्च कर रहा था तो फ्लिपकार्ट पे ये नया दिखा। इसका नाम है ट्रूक बड्स वाइब और मैं पहली बार ट्रूक का मतलब ये ईयरबड ट्राई कर रहा हूँ। प्राइस ऐसे 1700 था, लेकिन ऑफर वगैरह चल रहा था तो 1500 का मिल गया मुझे। तो अगर बॉक्स को खोलते हैं ना, इसके अंदर आपको एक type A to type C cable मिलता है, two pair of ear tips मिलते हैं और केस के ऊपर का जो ये लिड ओपन होती है ये थोड़ा ट्रांसपेरेंट है एंड साथ में एक छोटा सा डिजिटल डिस्प्ले लगा हुआ है। ये दिखाता है भाई पूरा चार्जिंग केस में कितनी बैटरी और बची है और साथ में बड्स को अगर आप इसके अंदर निकाल के दोबारा लगाते हो, लेफ्ट और राइट ईयरबड्स की चार्जिंग को भी शो करता है। वैसे इसका डिजाइन इंटरेस्टिंग और कूल सा लग रहा है। जैसा मैंने कहा मैं पहली बार देख रहा था, लेकिन देखा मैंने भाई इसकी जो क्वालिटी है, मतलब बिल्ड क्वालिटी, वो अच्छी है। फिटिंग वगैरह में ज्यादा दिक्कत देखने को नहीं मिली। यहाँ भी आपको जेस्चर सपोर्ट डेफिनेटली मिल जाता है, वॉल्यूम अप डाउन नहीं कर सकते आप, लेकिन यहाँ पे ना तीन सेकंड प्रेस करते हैं, तीन अलग अलग मोड मिलते हैं, normal mode, dynamic audio, bass boost, movie mode, और साथ में एएनसी के साथ आता है। अभी एएनसी के बारे में बात करता हूँ तो ये अलग अलग मोड में क्या करता है, ट्रेबल बेस को कम ज्यादा करता रहता है। एक्सपीरियंस की बात करें, बेस सुपर बेस ही, टू मच बेस, और ये वैसे तो थर्टीन एम एम ड्राइवर के साथ आता है, लेकिन जो लाउडनेस है वो भी टू मच है। हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे तो वैसे सुनना भी नहीं चाहिए, आप साठ सत्तर परसेंट से ऊपर ना ही सुना करो ज्यादातर केसेस में, लेकिन इसको वैसे ही नहीं सुन सकते सत्तर अस्सी परसेंट से ऊपर, बहुत लाउड है। और बेस बूस्ट मोड वगैरह अगर इनेबल कर दो तो ऐसा लगता है बहुत ज्यादा बेस हो गया हो, ज्यादा देर तक नहीं वो बेस आप फील करना चाहेंगे डेफिनेटली। और जैसा मैंने कहा लाउडनेस काफी है, वो तो चलो अच्छी बात है, लेकिन जब बेस बहुत ज्यादा है ना, उसकी वजह से क्या होता है, जैसे मूवी देखते हैं या जो ट्रेबल है, इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन, वो कम फील होता है। छोटी छोटी जो साउंड इंस्ट्रूमेंट होते हैं ना, उसकी जो क्लैरिटी है ना वो कम देखने को मिलती है। जैसे मैंने कहा मैं पहली बार टेस्ट कर रहा था, प्रोडक्ट का बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छा लगा। और अगर कोई ऐसा है भाई जिसको बेस कुछ ज्यादा ही पसंद है और उसे फर्क नहीं पड़ता, छोटे छोटे इंस्ट्रूमेंट वगैरह इतना ज्यादा ध्यान नहीं देता, बस लाउडनेस बेस ही देखना है और बैटरी बैकअप जिसको ज्यादा देखना है, 48 आवर्स ब्रांड क्लेम कर रहा है, तो कितना भी कम मिलेगा बहुत ज्यादा मिलेगा भाई। सबसे ज्यादा इसी की है 48 आवर्स, तो उनको टारगेट कर सकता है ये। इसकी भी calling क्वालिटी आपको चेक करा देता हूँ।
और ये ऑडियो यहाँ पे ट्रू के ईयरबड्स से one two three four five six seven eight nine ten.
और साथ में जो एएनसी फीचर दिया हुआ है इसके अंदर, अभी इस रेट में एएनसी नहीं मिल सकता, ये महंगे महंगे TWS में होता है और वहां पे परफेक्टली काम करता है। अब इसमें मोड मिलता है एएनसी मोड, ट्रांसपेरेंट मोड, हल्का सा काम करते हुए दिखेगा, बट हाँ ब्रांड ने इस रेट में एएनसी फीचर ट्राई किया, वो अच्छी बात है, लेकिन इसको किसी महंगे एएनसी वाले TWS से कंपेयर मत करिएगा। बाकी जो रिक्वायरमेंट मैंने बताई उस हिसाब से आप सोचिएगा। उसके बाद दो और बड्स हैं, इनको मतलब मैं आसपास एक ही साथ एक्सप्लेन करना चाहूंगा। एक तो है मेरे पास Realme Tech Life Buds T hundred, नाम काफी बड़ा है, इसमें भी वही type A to type C cable, two pair of ear tips मिलते हैं और साथ में एक और है मेरे पास। अब इसका मेरे पास बॉक्स नहीं है, लेकिन मैंने काफी पहले एक वीडियो दिया था, वहां से क्लिप दिखा दूंगा। ये ओप्पो एनको बड्स है। अब बात करें इनके आउटपुट की, अगर बात करें Realme Tech Life Buds T hundred की तो उसकी स्पेसिफिकेशन ये है और ओप्पो एनको बड्स की टोटल स्पेसिफिकेशन ये है। रियलमी का अभी प्राइस है 1500, ओप्पो का अभी प्राइसिंग है 1700 एंड डेफिनेटली दोनों में जेस्चर सपोर्ट मिल जाएगा और साथ में भाई इन दोनों में आप वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हो कॉन्टिन्यूस प्रेस करके, और बाकी जेस्चर डिटेल भी आपके सामने शो हो रहा होगा। calling क्वालिटी के लिए बात करें तो
और यहाँ पे अभी ऑडियो आ रही है ओप्पो से, तो यहाँ पर अभी अंदाजा लग जाएगा आपको one two three four five six seven eight nine ten. और ये ऑडियो क्वालिटी है रियलमी के बड्स से one two three four five six seven eight nine ten.
अगर आप ऐसे हैं जो बहुत ऐसी जगह बात करते हैं जहां नॉइज बहुत ज़्यादा होता है, आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है, शोर बहुत ज़्यादा होता है, सो डेफिनेटली आपको किसी भी बड्स के साथ उतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। लेकिन रूम में, घर में, ऑफिस में इजीली सबके सबसे आप बात कर सकते हो। और ऑडियो क्वालिटी की बात करें तो रियलमी में ऐप सपोर्ट भी मिलता है, ओप्पो के साथ भी मिलता है, और यहाँ से आप चीज़ों को कस्टमाइज कर सकते हैं। बाकी में इक्वलाइजर सेट करने के लिए जोन सा म्यूजिक प्लेयर आप प्ले कर रहे हो वहां पे सेट करना पड़ेगा, लेकिन ऐप सपोर्ट है तो अपडेट वगैरह भी आ जाते हैं। बट यहाँ पर ओप्पो और रियलमी में पता है क्या फर्क है? ओप्पो आता है काफी बैलेंस साउंड के साथ, एक अच्छा बेस मिलेगा आपको, ट्रेबल, वोकल्स, इंस्ट्रूमेंट सेपरेशन सब काफी बैलेंस होके बाहर आता है। जो लोग म्यूजिक लवर हैं, अलग अलग ईयरफोन्स TWS ट्राई करते हैं, उन्हें पसंद आने वाला है, बिकॉज इसमें वो हर चीज को काफी बैलेंस किया है ओप्पो ने। रियलमी में क्या है, सिमिलर सा चीज उठाओ, लाउडनेस को बढ़ा दो, बेस को बहुत ज्यादा बढ़ा दो, तो जिनको लाउडनेस बेस बहुत ही ज्यादा पसंद है वहां पर रियलमी वाला आपको पसंद आएगा। लेकिन हाँ, बैटरी बैकअप इनका ज्यादा नहीं है। जैसे ओप्पो 24 आवर्स क्लेम करता है, रियलमी 28 आवर्स क्लेम करता है। तो यहाँ पर ओप्पो और रियलमी काफी अच्छा साउंड एक्सपीरियंस देंगे आपको। बस बेस लाउडनेस और ज्यादा पसंद है तो रियलमी, अदरवाइज बैलेंस के लिए ओप्पो बेटर है। तो ये थोड़ा रिक्वायरमेंट के हिसाब से देखिएगा आप किस तरह से यूज करते हैं, कितना चार्ज करते हैं रियल लाइफ में। तो ये थे पंद्रह सौ रुपए के आसपास, जैसा मैंने कहा प्राइस ऊपर नीचे थोड़ा बहुत होता रहता है, सौ दो सौ रुपए, वो आप देखते रहिएगा।
तीन सवाल के जवाब में भी आप कमेंट में पूछे। पहला ये कि भैया बजट TWS है तो आपको किसी तरह से हाई रेज ऑडियो का सपोर्ट नहीं मिलेगा किसी में। दूसरा, दो डिवाइस से आप एक TWS को एक साथ कनेक्ट नहीं कर सकते। और तीसरा, अगर म्यूजिक सुनते हुए आप किसी भी TWS को रिमूव करते हैं, रिमूव करने पे प्ले पॉज फीचर नहीं मिलेगा। वैसे इस रेट में अगर ये फीचर किसी TWS में आता है तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताना।
आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।